बोलने वाली गुफा एक जंगल में खर नखर नामक से रहता था एक दिन वह सिकार की तलास में बहुत दूर निकल गया साम हो चुकी थी कोई सिकार हाथ नहीं लगा था उपर से वह ठक कर चूर हो चुका था तभी उसे एक गुफा दिखाई पड़ी वह गुफा के अंदर चला गया गुफा खाली थी सेर ने सोचा अवस्या यहां रहने वाला जानवर बाहर गया है रात होते होते वह गुफा में वापा जरूर आएगा ऐसा करता हूँ तब तक यहीं छुप कर बैठता हूँ जब वह जानवर आएगा तो उसे मार कर खा जाऊंगा और अपनी भुख मिटाऊंगा वह गुफा में एक कुने में छुप कर बैठ गया वह गुफा दक्षी पूछ नामक गिधर जैकल की थी जब वह लटकर आया और गुफा के पास पहुचा तो देखा की सेर के पंजो के निसान उसकी गुफा के अंदर जा रहे हैं लेकिन बाहर आते हुए पंजो के निसान उसे दिखाई नहीं पड़े वह समझ गया की उसकी गुफा में कोई सेर गया है उसे या भी संदे था की वह अभी भी अंदर बैठा हुआ है यहा पता लगाने की सेर गुफा में बैठा है या नहीं उसे एक युपती निकाली गुफा के दोर पर खड़ा होकर वह तेज आवाज में बोला मित्र मैं वापस आ गया हूँ तुम ने कहा था की मेरे वापस आने पर तुम मेरा स्वागत करोगे लेकिन तुम तो चुप हो क्या बात है तुम कुछ बोल केओं नहीं रहे हो जब गीदर की अवाज सेर के कानों में पहुची तो उसने सोचा की ये गुफा अवैसा गीदर के आने पर उसका सागत करते हुए कुछ कहती है सायद मेरे यहां होने के कारण आज यह चुप है अगर गुफा कुछ न बोली तो कहीं गीदर को संदेह न हो जाए और वहाँ वापस न चला जाए इसलिए वह गराज कर बोला आओ मित्र तुम्हारा स्वागत है जल्दी अंदर आओ सेर की गराज सुन कर गीदर डर गया वह उल्टे पैर वहाँ से भाग गया इधर सेर बहुत तेर तक गीदर की अंदर आने की प्रतिक्छा करता रहा लेकिन सब वेर्थ रहा अंद में उसे समझ आ गया की गीदर उसे मुर्ख बना कर भाग गया है सेर को अपनी मुर्खता पर बहुत क्रोधाया किन्तु अब वह क्या करता सिकार उसके हाँ से निगल चुका था सीख भविश्य के संकट को भाब कर जो बचने की युक्ति निकाल ले वह बुद्धिमान होता है